अपना घर खुद बनाएं या ठेकेदार को दें, दोनों रास्तों के फायदे नुकसान समझिए। अपना सपनों का घर बनाना हर किसी की खुशी होती है, लेकिन यह फैसला लेते वक्त एक बड़ा सवाल सामने आता है, खुद घर बनाएं या ठेकेदार को काम सौंपें। दोनों तरफ फायदे और नुकसान हैं और सही फैसला आपके बजट, अनुभव, समय और जोखिम लेने की सहनशीलता पर निर्भर करता है। खुद घर बनाना फायदे: कम खर्च। अगर आपके पास निर्माण का कौशल है और सस्ते में सामग्री जुटा सकते हैं तो बचत हो सकती है। अपनी पसंद का घर, हर छोटे बड़े फैसले पर पूरा नियंत्रण, खुद को साबित करने का मौका। खुद घर बनाना एक गर्वपूर्ण अनुभव हो सकता है। नुकसान: समय और मेहनत की जरूरत। यह बहुत बड़ा काम है जिसे पूरा करने में सालों लग सकते हैं। गलतियों का खतरा। गलतियों को सुधारने में काफी समय और पैसा लग सकता है, खासकर नींव जैसी महत्वपूर्ण चीजों में। सुरक्षा संबंधी चिंताएं। निर्माण कार्य खतरनाक हो सकता है और आपके पास सुरक्षा उपकरण और विशेषज्ञता की कमी हो सकती है। Permit और सामग्री खरीदने में परेशानी। आपको जटिल नियमों से गुजरना पड़ सकता है और अच्छी डील पाने में मुश्किल हो सकती है। ठेकेदार को काम देना। फायदे: समय और मेहनत बचती है। ठेकेदार पूरी प्रक्रिया को संभालते हैं, जिससे आप अन्य चीजों पर ध्यान दे सकते हैं। विशेषज्ञता और अनुभव। उनके पास गलतियों से बचने और कुशलता से निर्माण करने का ज्ञान और कौशल है। सुरक्षा। वे सुरक्षा उपायों को प्राथमिकता देते हैं और उनके पास उपयुक्त उपकरण होते हैं। Permit और सामग्री खरीदना आसान। उनके पास पहले से ही रिश्ते होते हैं और नियमों को समझने का अनुभव होता है। नुकसान: ज्यादा खर्च। उनकी विशेषज्ञता और श्रम के लिए आपको भुगतान करना होगा, जिससे बजट बढ़ सकता है। कम नियंत्रण। आप समग्र दृष्टिकोण तो तय करते हैं, लेकिन कई फैसले ठेकेदार लेते हैं। संवाद और गुणवत्ता संबंधी मुद्दे। एक प्रतिष्ठित ठेकेदार ढूंढना और यह सुनिश्चित करना कि वे आपकी उम्मीदों को पूरा करते हैं, महत्वपूर्ण है। आखिरकार कौन सा रास्ता आपके लिए सही है? अगर आपके पास पर्याप्त निर्माण अनुभव, समय और कम बजट है, तो खुद घर बनाना संभव हो सकता है, लेकिन इसमें शामिल जोखिमों और चुनौतियों के बारे में यथार्थवादी रहें। ज्यादातर लोगों के लिए एक प्रतिष्ठित ठेकेदार को काम पर रखना अधिक सुरक्षित और कुशल विकल्प है। अपना शोध करें, कई ठेकेदारों से कोटेशन लें और सुनिश्चित करें कि उनके पास लाइसेंस और बीमा है। सर्वश्रेष्ठ निर्णय लेने के लिए अनुभवी बिल्डरों और ठेकेदारों से बात करने की सलाह दी जाती है। याद रखें, अपना सपनों का घर बनाना एक बड़ा निवेश है, इसलिए ऐसा रास्ता चुनें जो आपके संसाधनों, क्षमताओं और वांछित परिणाम के साथ सबसे अधिक मेल खाता हो।